नमस्कार, मैं हूं अनुराधा और आप देख रहे हैं AanWorld News. आईपीएल लीग का मज़ा हर वर्ग लोग के उठाते हैं। वहीं वीर भारत के साथ साथ अन्य देशों से भी आईपीएल यानी क्रिकेट को बहुत प्यार मिलता है और फिर मिला भी है। वहीं मैं आपको बताऊं कि आईपीएल की शुरुआत साल 2008 में हुई थी और तब से लेकर अब तक कुल 14 सीज़न खेले जा चुके हैं। वहीं अब तक सभी सीज़न काफ़ी कामयाब रहे हैं और साथ ही आईपीएल की प्लेऑफ की रेस और भी ज़्यादा दिलचस्प होती जा रही है। वहीं इसी बीच बीसीसीआई सचिव जय शाह ने आईपीएल प्लेऑफ और फाइनल मुकाबले के आयोजन को लेकर बड़ी जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि आईपीएल 15 का सीज़न इस बार 26 मार्च को शुरू होगा। आईपीएल प्लेऑफ के आयोजन को लेकर बात करते हुए सचिव जय शाह ने आगे कहा कि प्लेऑफ मुकाबले अहमदाबाद और कोलकाता में ही खेले जाएंगे, जबकि आईपीएल का फाइनल मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भी होगा। वहीं आपको बताऊं कि आईपीएल का फाइनल मुकाबला 29 मई को होगा, जिसके बाद क्वालिफायर दो भी अहमदाबाद में ही, लेकिन 27 मई को ही खेला जाएगा, जिसके बाद अब सीजन का फाइनल मुकाबला 29 मई को होगा। बता दें कि इससे पहले इसको लेकर अनुमान लगाए जा रहे थे कि 29 मई को आईपीएल का फाइनल मुकाबला अहमदाबाद में खेला जाए। आईपीएल में इस समय प्लेऑफ की रेस काफ़ी ज़्यादा रोमांचक बनी हुई है। वहीं मुंबई इंडियंस को छोड़कर हर टीम प्लेऑफ की रेस में है। वहीं नंबर वन के हिसाब से इस समय गुजरात की टीम सबसे टॉप पर बनी हुई है।